हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब लोग? Welcome to my channel Chatori Rajani. बस आज शाम को हस्बैंड क्या खाएंगे उसकी तैयारी कर रही हूँ। वैसे बेटे के लिए मैंने दाल चावल भिगो रखा है और हस्बैंड मेरे, मैंने जैसे पता है काफ़ी टाइम प्रेफर करते हैं कि सूप या सैलड्स या कुछ सब्जियों से बना हुआ खिला दो, खाना नहीं चाहिए। तो बस गाजर काट रही हूँ, बहुत इजी होता है इस तरीके से काटना। हल्का सा आपको ना नाइफ़ को टेढ़ा रखते रखते इस तरीके से आप बहुत इजीली गाजर काट सकते हैं। ऐसे ही बाकी सारी सब्जियां भी कटती है, गाजर, जुकीनी, स्क्वॉश, मतलब आलू भी आप ऐसे काट सकते हैं। ये ना जब आप वेजिटेबल्स बनाते हैं जैसे सॉल्ट एंड पेपर वेजिटेबल्स या चाइनीज़ स्टर फ्राइड वेजिटेबल, तो बहुत अच्छा लगता है। ये है ज़ुकीनी, तो आप इसे अच्छे से धो सकते हैं और इसको स्किन के साथ ही खाना चाहिए। पर मुझे ऐसे लगता है ना कि बहुत ज़्यादा हो जाएगा <laughs> ये, ये लोग खाए ना, तो इसलिए मैं क्या करती हूँ, थोड़ा पील करती हूँ और थोड़ा पील नहीं करती हूँ, बीच का रास्ता निकाल लेती हूँ कि भाई इससे बहुत ज़्यादा भी ना दिखे स्किन, जिससे ये लोग मना ना करते। बस ज़ुकीनी को भी मैं इस तरीके से टेढ़ा टेढ़ा काट रही हूँ, तो बहुत अच्छी इसकी शेप निकलेगी। लेकिन काफ़ी बड़े बड़े इसके टुकड़े हो रहे हैं, तो मैंने सोचा पहले मैं इसको काट लेती हूँ, फिर इन टुकड़ों को भी दो भाग में कट कर लेंगे, उससे इजी हो जाता है खाने में भी। बहुत बड़े अगर होंगे ना टुकड़े तो मुश्किल होंगे। अब जुकीनी वाटर वेजिटेबल है, बहुत जल्दी कुक हो जाती है, तो इसे बहुत पतला नहीं काटना और बहुत मोटा भी नहीं। ध्यान रखना है कि सारी सब्जियाँ ना एक ही तरीके से एक ही थिकनेस में कट हो तो ज़्यादा अच्छा रहता है। ये देखिए, फिर मैंने ये इस तरीके से कट कर ली, एकदम ड्रॉप के जैसे इसका <laughs> शेप आ गया था, बहुत अच्छा लग रहा था मुझे। सो इस तरीके से मैंने काट ली। जुकीनी आपको पता है मार्केट में कैसे ख़रीदते हैं, पतली पतली देख के। सो ये है जुकीनी का भाई, मेरे हस्बैंड इसे पीला जुकीनी बोलते हैं <laughs> लेकिन इसे एक्चुअली स्क्वॉश बोला जाता है। ये भी स्किन के साथ खाएं तो काफ़ी अच्छा है, काफ़ी इनके सब्जियों के स्किन में भी बहुत न्यूट्रिएंट्स होते हैं। तो बस इसको भी मैंने इस तरीके से स्लैंट करके, नाइफ़ को थोड़ा सा टेढ़ा करके कट कर लिया। और फिर जैसे जुकीनी को हमने बीच में से काटा था, मैं इसको भी बीच में से काट लूँगी। बहुत ईजी होता है, बहुत अच्छा लगता है ऐसे स्टर फ्राइड वेजिटेबल्स खाने में। फ्लेवर आप बहुत तरह के दे सकते हो, जैसे सॉल्ट एंड पेपर रख सकते हो, या अगर आपको चाइनीज़ फ्लेवर देना है तो you know Chinese आजकल वो बहुत ईजिली मसाले मिलते हैं, चाइनीज़ सीजनिंग बोलते हैं, वो डाल सकते हैं। या और मैं तो प्रेफर करती हूँ सिंपल सॉल्ट पेपर और बटर वो वाला लीजिए जो गार्लिक एंड हर्ब है। और साथ में मैं अब कट कर रही हूँ मेरी कैप्सिकम, और साथ में मैंने बेल पेपर भी ले लिए, रेड एंड येलो, मतलब लाल पीली शिमला मिर्च। ये देखिए ध्यान से अगर आपने देखा है, मैंने जो सफ़ेद हिस्सा है ना कैप्सिकम का, उसको अच्छे से कट कर लिया, तो ना बहुत अच्छा लगता है उसको अगर कट कर लिया। वैसे तो इनको अंदर से भी पतला पतला कट होता है इनकी स्किन, तो इनका जूसीनेस बाहर आता है, उससे ज़्यादा फ्लेवर आता है, पर मैं वो नहीं कर रही हूँ कि नहीं पूरा पूरा ही खा लेंगे। बस इस तरीके से मैं, विंटर्स का ना यही तो सुख है भाई, इतनी तरह तरह की रंग बिरंगी सब्जियाँ, और जितने रंग की सब्जियाँ आप खाएंगे ना उतना आपके लिए अच्छा है। इन the mean time मैंने कुकर में बेबी कॉर्न और ब्रोकली को स्टीम होने रख दी थी, पानी में नहीं बल्कि एक टेबल स्पून पानी लेती हूँ मैं और कॉर्न और ब्रोकली मैंने डाल दी और पूरा उनको मैंने एक फुल सीटी आने तक रहने दिया। और ये देखिए कितना सा पानी डाला था, उसका आधा बचा है। ये पानी फेंकना नहीं है, मैं कोई ना कोई जैसे दाल बनेगी तो उसमें डाल दूँगी, आटा गूंद रहे हो तो उसमें मिक्स कर दूँगी। तो बहुत इजी हो जाता है इस तरीके से स्टीम करना, बहुत जल्दी स्टीम हो जाती है, एट the same time इनका कलर भी बरकरार रहता है। अब आप देखना जब मैं दिखाऊंगी ना आपको मैं कैसे बना रही हूँ तो मेरी ब्रोकली का कलर देखेगा एकदम ब्राइट और रेड। वेल बस फाइनली मैं अपना कैप्सिकम चॉप कर रही हूँ। मेरे हस्बैंड को और बेटे को ये चीज़ बहुत पसंद है। जब हम सिजलर्स बनाते हैं तो सिजलर के साइड में भी हम सर्व करते हैं ये बटर्ड वेजीज। अब मैंने ये देखिए यहाँ पे सेलरी चॉप कर लिए। So this is totally optional. ठंड में ना सेलरी बहुत ईजिली मिल जाती है। सेलरी जो है आ, क्या बोलूँ मैं, वो एक उमामी फ्लेवर देता है, बहुत अच्छा फ्लेवर देता है। चाइनीज़ में तो बहुत ही अच्छा फ्लेवर आ जाता है, तंदूरी फूड में भी अगर आप डालें ना मस्त फ्लेवर आता है। और नहीं है तो कोई बात नहीं, आप स्किप कर सकते हैं। आप sweet corn, baby corn, bok choy use कर सकते हैं, मशरूम्स यूज़ कर सकते हैं। बस ये सारा करते करते आ गया था किसी का फ़ोन, किसी का अब याद नहीं आ रहा, एक मम्मी का था किसका था। फिर मैं लग गई थी फ़ोन पे बात करने। मैंने कहा ठीक है अभी मैं थोड़ा सा कट कर लेती हूँ, फ़ोन पे पाँच मिनट बात करूँगी और फिर वापस आके मैं अपना साथ के साथ बेटे का और मेरा dinner बना रही हूँ। सो आज हम रात को खा रहे हैं दाल चावल। बेटे ने कहा कि मम्मी मुझे तो दाल चावल खाना है। मैंने कहा ठीक है।
बस फिर बेटे की दाल मैंने सोचा मैं फटाफट इसको चढ़ा देती हूँ। और जब भी मैं तैयारी करती हूँ खाना बनाने की, मैं कभी भी प्याज काट के नहीं रखती हूँ। वो जब मुझे बनाना होता है तभी मैं छील के काटती हूँ तुरंत। और कटा हुआ प्याज भी आपको तुरंत खा लेना चाहिए, कभी भी रखना नहीं चाहिए। इस चीज़ का प्लीज़ ज़रूर ध्यान दें। तो बस अपनी सारी तैयारी करके मैंने बाकी बाहर का काम कर लिया, नीचे वॉक पे भी आ गई और हस्बैंड आ गए थे तो मैंने कहा चलो अब मैं फटाफट प्याज काटती हूँ और आगे का काम करती हूँ तैयार, you know. और प्याज इसके लिए ना हम बिल्कुल बारीक बारीक नहीं काटेंगे, पर बहुत बड़ा बड़ा चंकी भी नहीं रखेंगे। बस मान लीजिए कि आधा करके उसके चार टुकड़े करने हैं, इस तरीके से प्याज काट लिया। और आपने देखा अगर मेरी प्लेट में तो मैंने पालक भी लिया है। तो जितनी सब्जियां हो सकती है ना कोशिश करके लीजिएगा, रंग बिरंगी जितनी सब्ज़ी उतनी बढ़िया। और इतने में मेरे हस्बैंड लेके आ गए थे टेम्पे। मेरे घर पे ख़त्म था टोफू, मैंने कहा टेम्पे ले आओ इस बार, बहुत दिन हो गए टेम्पे खाए। टेम्पे क्या होता है, ये इंडोनेशिया का अम, मतलब वहीं का ये रेसिपी है। जैसे टोफू होता है जो सोया मिल्क से बनता है, तो टेम्पे जो है वो सोया मिल्क नहीं, सोया से डायरेक्ट बनता है। सोया जो होता है दाना, उससे बनता है। सो ये खाने में काफ़ी अच्छा होता है, इसका कोई फ्लेवर नहीं होता फ्रैंकली स्पीकिंग। आप लेकिन जिस फ्लेवर में ढलोगे ना उस फ्लेवर में ये ढल जाता है, इसकी ये खासियत है। जैसे टोफू है।
तो आजकल टेम्पे जो है सब सुपरमार्केट्स में इजीली मिलते हैं और ये भी मिलने लगा है आजकल के मैरिनेटेड टेम्पे। सो मैंने सोचा चलो मैं पहली बार ट्राई करूँ मैरिनेट तो टेम्पे तो मैंने पहले ट्राई किया पर मैरिनेटेड नहीं। सो मैंने हस्बैंड से तंदूरी फ्लेवर वाला मंगवा लिया और हल्का सा बिल्कुल दो बूंद तेल तवे पे डाला है और टेम्पे रख दिया। टेम्पे को आपको हमेशा फ्राई करके यूज़ करना है, मतलब इस तरीके से या तो तवे पे आप हल्का सा शैलो फ्राई दोनों तरफ से कर लो, फिर जैसे भी यूज़ करना चाहें करिए, या तो फिर आप है ना जैसे मुझे याद है मैंने पकौड़े बनाए थे तब हमने डीप फ्राई किए थे, तब वो बहुत अच्छे बने थे। तो बस जब तक ये अच्छे से ब्राउन नहीं हो जाते तब तक इन्हें करना है हमें तवे के ऊपर कुक।
तो जब तक टेम्पे होंगे, यहाँ मैं अपना वॉक ले रही हूँ। वॉक में बिल्कुल मामूली सा तेल लिया है, आप फिर उसमें बटर डाल सकते हैं और अगर बटर भी ले रहे हो तो थोड़ा सा तेल ज़रूर डालें, नहीं तो क्या है बटर बहुत जल्दी से जल जाता है। थोड़ा बटर ज़रूर डाल लेना यार, अच्छा फ्लेवर आएगा। मैं आज क्यों भूल गई पता नहीं। तो सबसे पहले मैंने इसमें डाल दिए बारीक कटे हुए जिंजर, गार्लिक, सेलेरी और अपने प्याज, और इनको अच्छे से हम हल्का सा भून लेंगे। बहुत ज़्यादा कुकिंग की ज़रूरत नहीं है। अच्छा, जब आप स्टीम करें ना ब्रोकली और स्वीट कॉर्न, बेबी कॉर्न, जो भी आप स्टीमिंग वाली सब्जियां, तो ध्यान रहे आप उसमें बीन्स और कैरेट भी स्टीम कर लें। बीन्स आज थी नहीं घर में, मैंने कैरेट ली और मैं कैरेट बिल्कुल स्टीम करना भूल गई। मुझे जब डालने लगी तब याद आया, मैं सोचा तो कोई बात नहीं, हल्का सा स्टर फ्राई करके ढक्कन लगा के धीमी आंच पे पाँच मिनट में ये कैरेट भी फटाफट हो जाते हैं। तो बस मैंने लिड लगाया और इसे कुक होने दिया। तो ध्यान रहे गलाना बिल्कुल नहीं है, सब्जियों का क्रंच उनमें रहना है, तभी तो मज़ा आएगा खाने का। फिर उसमें मैंने अपनी ज़ुकीनी डाल दी, स्क्वॉश डाल दिया, और ये भी बहुत ज़्यादा पानी वाटर कंटेंट होता है, ये भी बहुत जल्दी कुक हो जाता है। और बस फुल आंच पे, वॉक पे जब भी हम बनाते हैं ना, फुल आंच पे बनाते हैं। इनको भी हमने टॉस कर लिया। मशरूम्स भी आप डाल सकते हैं, मेरे पास आज जो जो था मैंने सिर्फ वही डाला। उसके बाद मैं डाल रही हूँ उसमें पालक। पालक आप देखेंगे इतना बड़ा पत्ता है पर फिर भी मैंने पूरा डाला है, क्योंकि एक आ, मैं तोड़ के उसका न्यूट्रिएंट लॉस नहीं करना चाह रही हूँ। सेकेंडली, जैसे ही जैसे पालक कुक होगी ना, ये पत्ते इतने छोटे हो जाएंगे कि बहुत ईजिली हम खा पाएंगे। सो फुल आंच में हमने उसको स्टर किया। उसके साथ मैं डाल दी हूँ अपने सारे जो लाल पीले हरी शिमला मिर्च थी, और अच्छे से इन सबको भून लिया। अब देखिए बहुत कुकिंग नहीं करनी है, ध्यान रहे हर चीज़ का क्रंच रहना है। और जैसे ही ये हो गए, मैंने इसमें अपने स्टीम किए हुए ब्रोकली और बेबी कॉर्न डाल दिए। साथ में मैं डाल रही हूँ कुटी हुई काली मिर्च। अच्छा, एक होती है पिसी हुई काली मिर्च, वो आप वो भी डाल सकते हैं। कुटी हुई मुझे इसलिए पसंद है क्योंकि मुंह में जब वो काली मिर्च का दाना आता है ना, मुझे तो बहुत अच्छा लगता है। फिर हम स्वाद के अनुसार इसमें डाल देंगे नमक, और मैंने आज थोड़ा सा चिली फ्लेक्स भी डाला है। आप चाहें तो इसमें चाइनीज़ सीजनिंग भी डाल सकते हैं, वो भी बहुत अच्छा फ्लेवर आता है। बस फिर अच्छे से हम इसे टॉस करेंगे और मिक्स कर लेंगे।
यस, ये बिल्कुल ड्राई बनता है। आप इसे अम, कैसे सर्व कर सकते हैं, सिजलर के साथ सर्व कर सकते हैं, बारबेक्यू सॉस के साथ सर्व कर सकते हैं और हर्ब राइस और you know sauteed vegetables with barbecue sauce, ये सब बहुत अच्छे लगते हैं। बारबेक्यू सॉस आजकल वीबा की बहुत अच्छी है, ऑनलाइन मिल जाती है, दुकानों में मिल जाती है और वेजिटेरियन भी तो ईजीली हो जाती है। इन द मीन टाइम मैंने अपनी प्लेट सजा ली। मेरे पास थोड़े से पत्ते थे लेटस के, तो मैंने वो लगा के प्लेट को सजा ली। और ये देखिए बहुत ईजीली मैंने पत्तों को धोया, सिज़र से थोड़ा नीचे से कट किया ताकि ऐसे शेप दे सकूँ मैं फूल का नीचे प्लेट के अंदर। और फिर गर्मा गर्म अपनी सारी सब्जियाँ मैंने लगा दी। आप इसमें पनीर भी डाल सकते हैं, पर क्योंकि मैं टेम्पे यूज़ कर रही हूँ तो मैंने पनीर नहीं लिया है। बस ये सारी सब्जियां अच्छे से आपने इसमें सेट कर देनी है।
और साथ के साथ मेरा टेम्पे जो है दोनों तरफ से अच्छे से कुक होके क्रिस्पी हो चुका था, तो अब मैं वो लगा दूंगी। ध्यान रहे, जब भी हम खाना खाते हैं ना तो पहले आंखों से खाते हैं। जो हमारी आंखों को प्लीजिंग लगता है ना वो हमें वैसे ही अच्छा लगता है। तो इसलिए कलर्स, डेकोरेशन, प्लेटिंग, इन सब पे ना मैं बहुत ध्यान देती हूँ। तो ये देखिए टेम्पे को पहले तो मैंने सोचा कि ना ऐसे दो तीन पीसेस टेम्पे रख दूँगी, फिर मुझे ऐसे लगा कि यार नहीं, बिल्कुल भी अच्छा नहीं लग रहा है। तो फिर मैंने सोचा एक काम करती हूँ, इनके छोटे टुकड़े कर देती हूँ ताकि खाने में भी ईजी हो और you know अलग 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 ऐसे ऐसे रखेंगे ना तो वो भी अच्छा रखेगा। बस फिर क्या था, फिर मैंने अपनी टेम्पे को फटाफट कट कर लिया।
बस
इस तरीके से रेडी हो गई है मेरे आज के हस्बैंड की शाम का स्नैक या dinner बोल लीजिए। Tempeh, tandoori tempeh with lot of grilled vegetables या सॉल्ट एंड पेपर वेजीज।
देखें आज मेरे हस्बैंड के dinner में क्या है। पकड़ो पकड़ो।
लाओ लाओ अरे इतना भारी। वाह
हाउस इट? टेम्पे का मुझे नहीं पता, मैंने मैरिनेट नहीं किया था।
हम्म।
पहले बताओ टेम्पे का फ्लेवर कैसा है?
ओके।
और नेक्स्ट टाइम से मैं खुद मैरिनेट करूँगी तब मज़ा आएगा।
ये नहीं पता बेबी कौन।
ओ हाँ, बेबी कॉर्न है, स्वीट कॉर्न है, जो आप चाहो आप ऐड कर सकते हो। नाइस, एंजॉय।
मस्त।
कल लोग बोल रहे थे आपका पेट निकल गया, हेल्थी खिलाओ।